हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का staymagical हिंदी पे and thank you thank you so much मेरे चैनल को इतना पसंद करने के लिए, इतनी सारी पर्सनल रीडिंग्स के लिए। और मैं एक और न्यू pick a card reading आप लोगों के लिए लेके आई हूँ कि आपके जो पर्सन है वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। वो आपके क्रश भी हो सकते हैं, आपके करंट पार्टनर भी हो सकते हैं, बॉयफ्रेंड भी हो सकते हैं, एक्स भी हो सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे चार अलग अलग डोर हैं या पिक्चर्स हैं, आप इनमें से कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। ये है नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री और नंबर फोर। इन सभी की जो टाइमिंग है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए रीडिंग शुरू करते हैं। सो, जिन भी लोगों ने पाइल नंबर वन चूज़ किया है या ये वाला डोर चूज़ किया है, तो चलिए आपकी रीडिंग शुरू करते हैं कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो पहले हम कार्ड्स के थ्रू देखेंगे। बाकी मैंने मेडिटेशन करने के बाद ये इंट्यूशन से एक लेटर लिखा है। I know आपको राइटिंग समझ नहीं आएगी, तो मैं इसको खुद रीड करके आपको बताऊंगी। बाकी मैं आपको पहले ही बता दूं कि जैसे आप बहुत सारी रीडिंग्स देखते हैं pick a card की, ये वाली जो रीडिंग है ये बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक है। मीन्स कि ये शायद कुछ ही लोग होंगे जिन लोगों से ये मैच करेगी या रेजोनेट करेगी। तो अगर नहीं करती है तो आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं, बिकॉज बहुत लोग फिर बोलते हैं कि मैम ये हमसे मैच नहीं कर रही है, तो कोई और पाइल चूज़ कर लीजिए या फिर आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। ऊपर whatsapp number गिवन है, आप वहाँ से मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो, सबसे पहले जो कार्ड हमारे पास है वो है ये फाइव ऑफ वॉन्ड्स। तो हो सकता है कि ये जो पर्सन है आपके और इनके बीच काफ़ी लड़ाई झगड़ा हुआ हो या होता हो या अभी भी चलता हो, बीच बीच में बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स होते हो या किसी बात को लेके ये जो पर्सन है थोड़े से ईगोस्टिक हैं कि अपनी गलती होती है तो मानते नहीं हैं, इस तरीके के पर्सन हो सकते हैं। I know आप मैसेज का वेट कर रहे हैं, मैं आपको मैसेज अभी बताऊंगी। पहले हम थोड़ा सिचुएशन देख लेते हैं कार्ड्स के थ्रू। यहाँ नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स में आया है, तो हो सकता है कि ये जो पर्सन है वो आपकी लाइफ में आते हैं जाते हैं, कभी भी स्टेबल नहीं रहते ये पर्सन जो है वो आपकी लाइफ में। हो सकता है कि ये पर्सन लियो हो सकते हैं, एरीज या सेजिटेरियस या, या इनके चार्ट में हो। हो सकता है ये पर्सन जो है वो कोई एयर साइन भी हो सकते हैं, एक्वेरियस, लिब्रा और जेमिनाई, जो मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट दिख रहे हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स बात करता है कि ये जो पर्सन है इनको लगता है कि आप बहुत स्टेबल पर्सन हो, आप समझदार हो, काफ़ी ग्राउंडेड हो, लेकिन कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है वो आपको ये चीज़ शो नहीं करते कि यहाँ पे जो किंग ऑफ पेंटिकल्स है वो रिवर्स में आया है। किंग ऑफ पेंटिकल्स जो रिवर्स में है वो बात करता है कि इस पर्सन को लगता है कि ये जो है वो आपके लिए सही नहीं है, जो आप चाहते हो, जो आप अपनी लाइफ से अभी एक्सपेक्ट कर रहे हो, ये पर्सन आपको अभी नहीं दे सकते। हो सकता है पर्सन आपसे एज में छोटे हों या वैसे भी ये पर्सन यंग हो, ऐसी चीज़ हो सकती है। तो चलिए अब मैं ये आपके लिए रीड कर देती हूँ जो मैंने इंट्यूशन से आपके लिए लेटर लिखा है कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं।
I am sorry, मुझे रिग्रेट है उन सब चीज़ों का जो मैंने किया, बट मैं तुम्हारे सामने आकर ये सब एक्सेप्ट नहीं कर सकता या कर सकती। इट्स बेटर कि तुम मुझे भूल जाओ और लाइफ में आगे बढ़ो। जो तुम चाहो या ना चाहती हो उसके लिए मैं अभी भी रेडी नहीं हूँ। So basically they are trying to say कि जो आप चाहते हो, जो भी चीज़ आप इस पर्सन से एक्सपेक्ट कर रहे हो उसके लिए ये रेडी नहीं है। I am not saying कि तुम एक अच्छे पर्सन नहीं हो, लेकिन मैं वैसे फील नहीं करता या नहीं करती हूँ जैसा तुम मेरे लिए फील करते हो या करती हो। You deserve better, तुम एक अच्छा पर्सन डिज़र्व करते हो अपनी लाइफ में। So take care of yourself, तो आप अपना ध्यान रखिए। ये जो है ये पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। मैं आपके लिए एक और एक्स्ट्रा कार्ड निकाल देती हूँ। ओके, तो हमारे पास आया है टू ऑफ कप रिवर्स, बिल्कुल वैसा ही जैसे लेटर में लिखा हुआ था और बाकी की रीडिंग में आ रहा है। टू ऑफ कप रिवर्स यहाँ पे बात करता है कि शायद आप इस पर्सन को बहुत पसंद करते हो, इनको बहुत लाइक करते हो, लेकिन वो जो ये जो पर्सन है उस तरीके की फीलिंग्स आपके लिए नहीं रखते हैं, या उस तरीके का आपके लिए फील नहीं करते जितना आप करते हो। तो शायद ये पर्सन जो है आपसे ज़्यादा बात नहीं करते, हो सकता है ये बीच बीच में आते हो और फिर चले जाते हो, या हो सकता है कि आप इन्होंने आपसे बात करना काफ़ी हद तक बंद कर दिया हो किसी रीज़न की वजह से। सो, अगर ये रीडिंग आप लोगों से मैच करती है, रेजोनेट करती है और आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि क्या फ्यूचर है आपका इस पर्सन के साथ, तो आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। और अगर रीडिंग मैच करती है तो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much. So जिन भी लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया है या ये वाला डोर चूज़ किया है, चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन का क्या मैसेज है। पहले हम टैरो कार्ड्स के थ्रू उनकी सिचुएशन देखेंगे कि आपकी सिचुएशन में क्या चल रहा है अभी। और मैंने इंट्यूटिवली आप लोगों के लिए ये लेटर लिखा है आपके पर्सन की तरफ से। ऑब्वियसली बात है कि आपको राइटिंग समझ नहीं आएगी, इसलिए मैं उसको साइड रख रही हूँ, मैं उसको बाद में रीड करूँगी। और मैं आपको बता दूँ कि एक जनरल रीडिंग है और ये वाली रीडिंग जो है वो कुछ ज़्यादा ही स्पेसिफिक है, मुझे लगता है बहुत ही कम लोगों से मैच करेंगी। तो अगर ये मैच नहीं करती है तो आप दूसरा पाइल चूज़ कर लीजिए या आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। सारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल गिवन है और whatsapp number जो है वो वीडियो के ऊपर भी गिवन है, आप मुझे वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूँ कि रीडिंग फ्री नहीं होती है, ये पेड रीडिंग होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस कनेक्शन में ऐसा लगता है कि जो आपकी पर्सन है वो बहुत ज़्यादा आपसे फिज़िकली अट्रैक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा आपसे अट्रैक्शन है इस पर्सन को। हो सकता है कि आप दोनों का पहले रिलेशन रह चुका हो या अभी भी आप लोग रिलेशनशिप में हो, और ये जो पर्सन है वो आपको बहुत लाइक करते हैं, बहुत पसंद करते हैं। आप जैसे दिखते हो स्पेशली वो चीज़ इन्हें बहुत पसंद है। कहीं ना कहीं जो भी आप लोगों का रिलेशनशिप है, कनेक्शन है फिजिकली, वो इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स में है, तो मे बी ये जो पर्सन है अभी बहुत ज़्यादा आपसे इतना कनेक्ट नहीं हो रहे हो या बात नहीं कर रहे हो, या हो सकता है कि बिल्कुल भी अभी कम्युनिकेशन जो है आप दोनों के बीच में नहीं चल रहा हो। लेकिन जो है यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और किंग ऑफ सॉर्ड्स हैं। ये दोनों कार्ड्स मुझे बताते हैं कि एक पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होना चाहता है लाइफ में, आगे लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चाहता है, और एक पर्सन जो है वो इस रिलेशनशिप और इस कनेक्शन के बारे में बहुत ज़्यादा लॉजिकली सोच रहे हैं या दिमाग से सोच रहे हैं, दिल से नहीं सोच रहे। और एक पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा दिल से सोच रहा है, वो घर बसाना चाहता है, एक अच्छा खासा सीरियस रिलेशनशिप चाहता है। दोनों में से आप कोई भी एक पार्टनर हो सकते हैं, एक पर्सन हो सकते हैं, सॉरी। यहाँ पे फिर हमारे पास है पेज ऑफ वॉन्ड्स और नाइट ऑफ कप्स रिवर्स में। तो ये दोनों जो कार्ड है वो बात करते हैं एक ऐसे पर्सन की जो कि बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है इस रिलेशनशिप को लेके। मे बी ये पर्सन आपसे बहुत फ्लर्ट करते हों या फिर बहुत ज़्यादा सीरियस बातें नहीं करते हो ये पर्सन आपसे, और रिसेंटली आपकी लाइफ में ऐसा कुछ हुआ है जिससे आपको एक तरीके से एक झटका लगा है, धक्का लगा है। हो सकता है या तो उन्होंने आपसे बात करनी बंद कर दी हो या आपको पता चला हो कि ये पर्सन उतने सीरियस नहीं है जितना आप सोच रहे हो कि ये पर्सन है। तो चलिए देख लेते हैं कि ये मैसेज क्या देना चाहते हैं आपको लेटर के थ्रू। आई लाइक यू, तुम मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगते हो, तुम्हारे साथ बात करना और टाइम स्पेंड करना मुझे बहुत पसंद है। मैं श्योर नहीं हूँ हमारे फ्यूचर के बारे में, बट अभी तुम्हारी प्रेजेंस मुझे अपनी लाइफ में बहुत पसंद है। तुम्हें अपनी लाइफ में रखना मुझे अच्छा लगता है। कहीं ना कहीं तुमने मुझे पास्ट रिलेशनशिप से बाहर आने में बहुत हेल्प करी है और आज भी जब भी मैं परेशान होता हूँ या होती हूँ तो कहीं ना कहीं तुम मुझे हेल्प करते हो। ऐसा मत सोचो कि मैं तुम्हारे बारे में बहुत गलत सोचता हूँ या गलत सोचती हूँ। बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में मैं नहीं सोचना चाहता या नहीं सोचना चाहती। मैं अपने प्रेजेंट में रहना चाहता हूँ और चाहती हूँ, क्योंकि पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं, पहले कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं मेरे रिलेशनशिप में, जिस वजह से मैं नए कनेक्शन के बारे में अभी सोचना नहीं चाहता या सोचनी नहीं चाहती। मैं अपना फ्यूचर आगे जैसा भी होगा, अच्छा या बुरा, तुम्हारे साथ वो एक्सेप्ट करने के लिए राज़ी हूँ। तो चलिए देख लेते हैं एक और card. Please universe please tell me, जिन भी लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, मुझे ऐसा लगता है कि आप में से काफ़ी लोग जो है वो इस पर्सन से बात कर रहे हैं या न्यू पर्सन हो सकते हैं, और कुछ लोगों के लिए ये ऐसे पर्सन हैं जो लाइफ में आते जाते रहते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स, इनके पर्सन इनको क्या मैसेज देना चाहते हैं जिन भी लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया है।
हमारे पास यहाँ आया है नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स में। तो नाइट ऑफ पेंटिकल्स जो है रिवर्स में वो यही बताता है कि ये पर्सन आपको एक स्टेबल कनेक्शन नहीं देना चाहते अभी। ये काफ़ी हद तक पाइल नंबर वन से भी मैच करती है रीडिंग, आप चाहे तो वो भी देख सकते हैं। एंड ये पर्सन जो है वो बताना चाहते हैं कि वो आपको ये नहीं देना चाहते, लेकिन वो कहीं ना कहीं आपको अभी खोना भी नहीं चाहते। बेशक ये आपसे अभी बात नहीं कर रहे हो, लेकिन ये जो पर्सन है वो इन फ्यूचर आपसे बात करेंगे। और अगर आप डिटेल रीडिंग चाहते हैं कि ये पर्सन और आपका जो कनेक्शन है वो आगे कैसा रहेगा या क्या होगा, तो आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। और अगर आप ये रीडिंग जो है आप लोगों से मैच करती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much. So जिन भी लोगों ने ये थर्ड नंबर का डोर चूज़ किया है, पिक्चर चूज़ किया है या पाइल नंबर थ्री चूज़ किया है, चलिए देखते हैं आपके पर्सन आपके लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो ये रीडिंग शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये बहुत बहुत स्पेसिफिक रीडिंग है। आपने बहुत सारी यूट्यूब पे टैरो कार्ड रीडिंग देखी होगी, पर ये वाली थोड़ी सी ज़्यादा स्पेसिफिक है। ये सारे लोगों से जो है वो मिलेगी नहीं, वो आपकी लाइफ से मैच नहीं करेगी। तो इन कार्ड्स के थ्रू मैं बताऊंगी कि आपकी क्या सिचुएशन चल रही है, जिससे आपको पता चल जाए कि ये वाली रीडिंग आपके लिए है या नहीं है। अगर नहीं है तो डेफिनेटली आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं या पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। ऊपर वीडियो में whatsapp number आ रहा होगा, वहाँ से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बता दूं कि ये रीडिंग जो है वो फ्री नहीं होती है। बाकी मैंने इंट्यूशन से ये लेटर लिखा है, आपको राइटिंग समझ नहीं आएगी तो मैं आपको रीड करके बताऊंगी कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो मैं बता दूं कि इस रीडिंग में काफ़ी चांसेस हैं कि आप लोग लॉन्ग टर्म या तो रिलेशनशिप में थे तो आप लोगों का या तो ब्रेकअप हो गया है, रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं। हो सकता है कि आप इस पर्सन के साथ आपकी शादी हो रखी हो और अभी आप लोग साथ में नहीं रह रहे हो। कुछ भी चांसेस हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ड्स है। हो सकता है या तो आपकी तरफ से कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन रही हो, आपने इस पर्सन को चीट किया हो या इस पर्सन ने ऐसा कुछ किया हो। दोनों में से किसी भी तरफ ये चीज़ हो सकती है। किसी ने या तो झूठ बोला हो अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन नहीं थी, या कोई चीज़ छुपाई हो, या किसी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई हो। यहाँ पे डेथ कार्ड है और टेम्परेंस कार्ड है। डेथ कार्ड यहाँ पे बात करता है कि कोई चीज़ जो है वो ख़त्म हुई है इस कनेक्शन में। हो सकता है कि आप लोगों में बहस हुई, लड़ाई हुई और आप लोगों ने गुस्से में रिलेशनशिप ख़त्म कर दिया या इस पर्सन ने वो ख़त्म कर दिया। टेम्परेंस और प्रिंसेस ऑफ वॉन्ड्स से मुझे लगता है कि आपने या इस पर्सन ने, जो मुझे लगता है कि आप हो शायद, कि आप लोगों ने इस पर्सन में बहुत एफर्ट डालने की कोशिश करे कि दोबारा से चीज़ें ठीक हो जाएं, पर कहीं ना कहीं ऐसा नहीं हुआ। टेन ऑफ पेंटिकल से मुझे लगता है कि या तो आप लोगों का बहुत लंबा लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप था, या फिर हो सकता है कि आप लोग शादीशुदा थे, आप मैरिड थे और अभी आप लोगों में लड़ाई झगड़ा चल रहा है और आप दोनों अलग रह रहे हो। फाइव ऑफ सॉर्ड्स यहाँ पे बात करता है ईगो की, जो मुझे इंट्यूटिवली दिख रहा है, घमंड की, कि गुस्से में और घमंड में और ईगो में जो है वो कनेक्शन जो था ये वाला वो ख़राब हो गया। हो सकता है आपके बहुत अच्छे दोस्त रहे हो, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो चलिए मैं ये लेटर जो है वो रीड कर देती हूँ। गलती सिर्फ मेरी नहीं थी, हम दोनों की थी। जो कुछ भी हुआ मैं आज भी बहुत हर्ट हूँ। I know ये सही नहीं है, बट मैं अभी भी उस हालात में नहीं हूँ कि मैं सब कुछ भूल के नई शुरुआत कर सकूँ। मेरे लिए नई शुरुआत करना बहुत ही मुश्किल है। मुझे लगता है कि सब पहले जैसा नहीं हो पाएगा, इसलिए यही अच्छा होगा कि हम अपने अपने रास्ते जाएं, मूव ऑन करें इस रिलेशनशिप से। All the best for your future. I swear जब मैं मेडिटेशन कर रही थी तो मैंने आंखें क्लोज़ करके इंट्यूशन से ये मैसेज लिखा है। इट्स नॉट लाइक कि मुझे कुछ प्रॉब्लम है आप लोगों से। अगर आप लोगों से बिल्कुल मैच नहीं करता तो डेफिनेटली आप इसको इग्नोर करिएगा, बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा। और अगर मैच करता है और आप जानना चाहते हैं कि क्या फ्यूचर है इस कनेक्शन का, आगे क्या होगा इस कनेक्शन में, तो आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। और अगर ये रीडिंग आपसे मैच करती है तो मेरे चैनल को लाइक करना और कमेंट करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much. तो जिन भी लोगों ने पाइल नंबर फोर चूज़ किया है या ये वाला डोर चूज़ किया है, ये रीडिंग आप लोगों के लिए है कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो ये जो रीडिंग है ये बाकी pick a card reading जैसी नहीं है, ये बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक है, मतलब कि ये गिने चुने लोगों से ही मैच करेगी, बिकॉज मैंने इसी तरीके की आज मेडिटेशन इंट्यूशन करी है तो ये ऐसी ही आई है। और मैं आपको ये बता दूं कि मैंने आप लोगों के लिए कि इंट्यूशन से, इंट्यूशन से लेटर लिखा है मेडिटेशन करने के बाद कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो पहले हम सिचुएशन देख लेते हैं, अगर ये आपसे मैच करती है तो आप डेफिनेटली ये पाइल देखिए, नहीं करती है तो आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं, या ऊपर वीडियो में मेरा whatsapp number आ रहा है, आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं जो कि पेड होती है, फ्री नहीं होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे कार्ड है फोर ऑफ कप्स का और टेन ऑफ कप्स का। तो जो मुझे लगता है वो ऐसा है कि या तो ये पर्सन ऑलरेडी शादीशुदा है, या फिर ये पर्सन जो है आपके साथ एक फैमिली चाहते हैं, आपके साथ एक रिलेशनशिप चाहते हैं। वो आपको वर्ल्ड की तरह देखते हैं कि सब कुछ समझते हैं कि ये परफेक्ट है, ये मेरे लिए बेस्ट है। वो पर्सन आपको सब कुछ देना चाहते हैं आपकी लाइफ के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ रीज़न है जिसकी वजह से उनको लगता है कि ये चीज़ शायद हो नहीं पाएगी। हो सकता है कि फैमिली को लेके कुछ दिक्कतें हों, कि घर वाले नहीं मान रहे हों, या हो सकता है कि ये पर्सन पहले से ही शादीशुदा हो, लेकिन ये जो पर्सन है वो आपकी लाइफ में आपको बहुत मदद करना चाहते हैं, आपको हेल्प करना चाहते हैं। ये दिल से आपसे प्यार करते हैं और आपको अपनी लाइफ, आपको आपकी लाइफ में आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं।
जस्टिस कार्ड जो है वो उल्टा आया है, जो कि यहाँ पे कहता है कि हो सकता है कि चीज़ें जो है रिलेशनशिप में बहुत बैलेंस्ड नहीं है। अगेन सेम चीज़ की फैमिली इशू है या फिर ऐसे हालात हैं कि साथ में नहीं रह सकते, लेकिन ये जो पर्सन है वो आपके बारे में बहुत अच्छा सोचते हैं, बहुत अच्छा चाहते हैं आपके लिए। ये, ये भी चाहते हैं कि आप लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश रहें, आपको सारी खुशियाँ मिलें, क्योंकि आप एक बहुत अच्छे पर्सन हो, इनको ऐसा लगता है। और ये आपके साथ एक हैप्पी मैरिड फैमिली लाइफ चाहते हैं। लेकिन लवर्स कार्ड जो है वो उल्टा है, जो कहता है कहीं ना कोई कुछ ना कुछ ऐसी दिक्कत है जो इस पर्सन को लगता है कि ये जो चीज़ें हैं वो पॉसिबल नहीं है। या तो ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में, हो सकता है कि ऐसी कोई चीज़ ना हो। काफ़ी लोगों के लिए मुझे ये एक स्ट्रॉन्ग सोलमेट रिलेशनशिप लग रहा है। मैं वैसे ज़्यादा ट्विन फ्लेम में मानती नहीं हूँ, लेकिन अगर आपका लगता है कि ये पर्सन ट्विन फ्लेम है तो हो भी सकता है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग मुझे वाइब्स आ रही हैं यहाँ पे। बिकॉज यहाँ पे एक सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है जो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इंट्यूशन वाइज जो मुझे लग रहा है कि दिल से बहुत अच्छा कनेक्शन है आप लोगों का, कि चाहे आप आगे फ्यूचर में साथ रहें या ना रहें। तो चलिए मैं लेटर पढ़ देती हूँ कि लेटर में क्या आया है। ये मैंने आंखें बंद करके इंट्यूशन से लिखा है। आई लव यू, मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ ही स्पेंड करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, बट हालात कुछ ऐसे हैं कि चीज़ें मुश्किल लग रही हैं। मैं तुम्हें लाइफ में बहुत खुश देखना चाहता हूँ और चाहती हूँ। मैं यूनिवर्स, भगवान से और गॉड से हमेशा ये प्रे करता हूँ और करती हूँ कि तुम्हें लाइफ में सारी खुशियाँ मिलें। तुम दिल के बहुत साफ़ हो, बहुत अच्छे पर्सन हो, बहुत लकी है वो जो तुम्हारी लाइफ में है। तुम मेरी लाइफ का एक चमकता हुआ तारा हो एंड हमेशा मैं तुम्हें एक अच्छे, अच्छा चमकता हुआ तारे की तरह ही देखना चाहता हूँ कि देखना चाहती हूँ कि तुम्हें लाइफ में बहुत सक्सेस मिले और तुम्हें अपनी लाइफ में सारी की सारी खुशियाँ मिल सकें। चलिए हम एक एक्स्ट्रा कार्ड निकाल लेते हैं देखने के लिए कि वो और क्या मैसेज देना चाहते हैं आपको। प्लीज़ यूनिवर्स, जिन भी लोगों ने पाइल नंबर चार चूज़ किया है इनके पर्सन को क्या मैसेज देना चाहते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स, जिन भी लोगों ने पाइल नंबर चूज, मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहा है कि कोई, कोई थर्ड पर्सन, या तो ये पर्सन मैरिड है या आप मैरिड हो या कुछ ऐसा है। Wow, again ten of cups. ये पर्सन जो है सच में आपके साथ फैमिली चाहते हैं, या तो आप इनसे मैरिड हो, कुछ मैरिज को लेके यहाँ पे है। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा, या तो आप लोग मैरिड हो इस पर्सन से, या फिर हो सकता है कि कुछ ऐसे हालात हैं कि आप मैरिड हो और फैमिली में इश्यूज़ हैं जिस वजह से आप इतना ज़्यादा उस लेवल पे कनेक्ट नहीं होना चाह हो पाते हो जिस लेवल पे आप चाहते हो। कुछ ना कुछ मैरिज को लेके है, क्योंकि ये पर्सन जो है वो आपके साथ फैमिली चाहते हैं, एक हैप्पी मैरिड फैमिली लाइफ, बच्चे चाहते हैं, एक अच्छी फैमिली चाहते हैं ये पर्सन आपके साथ। काफ़ी ज़्यादा लव, स्ट्रॉन्ग कनेक्शन मुझे ये दिख रहा है।
जितने भी पाइल्स मैंने आज किए हैं उसमें सबसे अगर मैं कहूँ कि अच्छी पॉजिटिव रीडिंग सबसे ज़्यादा कौन सी आई है, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रीडिंग जो है वो यही आई है। तो अगर ये आप लोगों से मैच करती है और आप इससे ज़्यादा जानना चाहते हैं कि ये पर्सन और आपका आगे क्या फ्यूचर रहेगा, तो आप पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.